हेलो दोस्तों, welcome to the channel. नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोगों की दिवाली बहुत अच्छे से बीती। और आज भाई दूज है, आप सबको भाई दूज की शुभकामनाएँ। मे बी आप सब भाई बहनों का रिश्ता अच्छे से बना रहे और बरकरार रहे। तो दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट करती हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे, जो है टॉक्सिक लोगों के बारे में। दोस्तों, सबके आसपास, हम सबके आसपास कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में टॉक्सिक लोग ज़रूर होते हैं। समटाइम्स वो खुल के सामने आते हैं, बहुत क्रूअल होते हैं, बहुत ज़्यादा कार्मिक एनर्जी होती है और समटाइम्स जो होते हैं इस टाइप से प्ले करते हैं जहाँ पे वो अपने आप को विक्टिम दिखाते हैं, विक्टिम प्ले करते हैं या फिर अपने आप को जो है पीड़ित शो करके और आपको बुरा साबित करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे इसी टाइप के टॉक्सिक लोगों के बारे में जो कि कहाँ कहाँ आपको किस किस तरह से ड्रेन करते हैं। तो आइए दोस्तों, बात करते हैं हम टॉक्सिक लोगों के बारे में। तो टॉक्सिक लोग जब आपके आसपास हैं, ठीक है, क्योंकि जब वो टॉक्सिक लोग जो होते हैं ना, वो खुले रूप में, क्रूअल रूप में आपके सामने होते हैं, क्रूर रूप में अपने, जहाँ पे वो आपको तंग कर रहे होते हैं, परेशान कर रहे होते हैं, आपके साथ चीज़ें कर रहे होते हैं, तब तो आप उनको पहचान जाते हो। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है, जैसे मान लीजिए कुछ पेरेंट्स होते हैं जो कि जो है समटाइम्स जो है ट्रेडिशंस के नाम पे अपने बच्चों को रोकते हैं किसी चीज़ करने के लिए, तो वो भी टॉक्सिक लोगों की श्रेणी में ही आते हैं, ठीक है। समटाइम्स ऐसे लोग होते हैं जो कि विक्टिम प्ले करते हैं, आपके कोई भी घर में मेंबर हैं जो कि विक्टिम प्ले करते हैं, आ, आपको समझ ही नहीं आता, गलती मतलब वो गलत आपके साथ गलत भी कर जाते हैं और आप ही को गलत भी साबित कर देते हैं, ठीक है, इस टाइप के लोग होते हैं। तो ये बहुत अच्छे से विक्टिम प्ले करना जानते हैं, ये आप अपने आप को पीड़ित दिखा के आपको बुरा दिखा देते हैं और पूरी दुनिया वही देखती है जो ये दिखाना चाहते हैं, क्योंकि ये अपनी इन चीज़ों के अंदर इतना माहिर होते हैं। तो आइए बात करते हैं टॉक्सिक लोगों की, आप कैसे इनको पहचान सकते हो कि आपके आसपास कौन-कौन से लोग जो हैं वो टॉक्सिक पीपल हैं, आपके घर में, आपके आसपास, आपके फ्रेंड सर्कल में कौन लोग हैं जो टॉक्सिक पीपल हैं और आप उनको, आपको उनको जितनी जल्दी हो सके अपनी लाइफ से एलिमिनेट करना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो आइए मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देती हूँ, ठीक है। तो पहला तो है कि आ, आप टॉक्सिक लोग, आपके आसपास कोई भी पर्सन है, मतलब जैसे टॉक्सिक लोग ऐसे नहीं होते कि वो हमेशा बुरा व्यवहार ही करते हैं, वो खुले रूप में हो सकता है आपके साथ बहुत स्वीट रहते हैं, ठीक है, लेकिन वो टॉक्सिक होते हैं, ठीक है। उनको आप कैसे पहचानोगे? तो आप ये बात नोटिस करिए कि जैसे जब आप मान लीजिए अपनी लाइफ में कुछ नया कर रहे हो या आप कुछ अचीव करते हो या आप अपने आप को ग्रो करने की कोशिश करते हो, अच्छा छोटी सी बात ले लीजिए, आप अपने आप को ग्रूम ही कर रहे हो, ठीक है, तो बट इन लोगों को उस टाइम पे ना बहुत बुरा लगेगा।
इनको अ, मतलब आपको क्लियरली सेंस हो जाएगा कि जैसे इनको अ, ये चीज़ पसंद नहीं आई कि आपने अपनी लाइफ में कुछ अचीव किया, कुछ ग्रोथ का काम किया या कुछ भी आप जो है अच्छा आगे बढ़ने का काम कर रहे हो अगर, तो इनको बुरा लगेगा, ठीक है। यहाँ से आप इनको पहचान सकते हो। जैसे मान लीजिए ये ऊपर से आपके साथ अगर स्वीट स्वीट प्ले करते हैं तो भी आप ये आपकी ना, जैसे आपने कुछ भी अचीव किया है, आपकी कोई छोटी सी भी सक्सेस है, तो ये उसके अंदर कमी निकालेंगे, ठीक है। आप जैसे ग्रो कर रहे हो, जैसे मान लीजिए आप आ, मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपको यूट्यूब का ही दे देती हूँ, ठीक है। आप सोच रहे हो कि मेरे साथ हुआ था ये, ठीक है। आप सोच रहे हो कि ये आपको एक चैनल चलाना है, ठीक है, आपको एक चैनल खोलना है और आपको जैसे मान लीजिए सबकी इच्छा होती है कि कुछ कंटेंट डालें हम भी अपनी तरफ से, जब हम मोटिवेट होते हैं दूसरों को देख के, ठीक है। तो जैसे कि तो आपने घर पे बात की या किसी से भी किसी मेंबर से मदद मांगी, ठीक है, इस टाइप के किसी टॉक्सिक इंसान से आपने बोला कि आ, सुनो मैं ये सोच रही हूँ कि मैं भी ये करूँ, तो ये इस टाइप के लोग क्या करेंगे कि ये आपको क्लियरली तो मना नहीं करेंगे कि आप मत करिए, ठीक है। ये लोग आपको क्या करेंगे कि ये आपको कहेंगे कि आ, अच्छा हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, ये भी ठीक है तुम्हारा आइडिया, लेकिन आ, मेरा मानना है कि तुम इसकी बजाय ये करती तो ज़्यादा ठीक रहता, ठीक है। एक तो ये इस टाइप से करेंगे। दूसरी चीज़ ये करेंगे कि जैसे मान लीजिए यही चीज़ आपने बोली तो ये बोलेंगे कि अरे ऐसे थोड़ी ना होता है, ऐसे नहीं होता, तुमको दूसरों को देख के लग रहा है कि इतनी इजीली यूट्यूब चैनल चल जाते हैं, ऐसे नहीं होता, ठीक है, आपको ये करना पड़ता है, आपको वो करना पड़ता है। मतलब ये उसके अंदर है ना दस ड्रॉबैक्स निकाल देंगे उस काम के अंदर, और आपको ना मतलब आप काम स्टार्ट नहीं करोगे उससे पहले ही आप डीमोटिवेट होकर रह जाओगे। आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा कि नहीं ये तो बिल्कुल इम्पॉसिबल है मेरे लिए करना। तो ये आपके दिमाग में ऐसी वाली फीडिंग कर देंगे। अगर मान लीजिए आप कोई नया आइडिया लेके अगर किसी टॉक्सिक पर्सन के पास चले गए ना, बस समझ लीजिए आपका वो काम वो ये इनके इन प्रकार किसी भी तरह से रोकेंगे, लेकिन रोकेंगे ज़रूर, ठीक है, वो पूरी कोशिश करेंगे। तो अगर आप उनकी एनर्जी को सेंस करके अगर उस टाइम पे, जैसे मैंने किया, अगर उस टाइम पे आप उनकी एनर्जी को सेंस करके और अगर उनको आ, उनकी उस चीज़ का उतना गौर ना करके अपना काम करते हैं, जैसे मैंने किया कि मैंने जिस किसी ने मतलब जिन जिनकी बात मैं कर रही हूँ, जिन्होंने मुझे डीमोटिवेट करने की कोशिश की कि ऐसे चैनल थोड़ी ना होते हैं, चैनल नहीं चलता ऐसे और ये होता है वो होता है, मैंने अपने आप को एक ही चीज़ याद दिलाई कि कुछ भी नहीं होता ऐसा, मुझे चलाना थोड़ी ना है, मुझे बस अपनी बातें शेयर करनी है। मतलब चलाना तो देखिए कोई भी काम हम करते हैं तो सक्सेस उसमें चाहिए, लेकिन हमारा ऐसा तो कुछ है ही नहीं कि हम किसी से कम्पीट कर रहे हैं या किसी से हमको कुछ मतलब बहुत ज़्यादा एम्बिशियस वाला टाइप से मैंने स्टार्ट नहीं किया था चैनल। मेरा बस ऐसा था कि मुझे जो पता है वो मैं शेयर करूँ, वो मैं शेयर कर सकूँ, मैं लोगों के सामने आके अपनी बात रख सकूँ, मेरा वो पर्पस था। तो क्या हुआ कि उनके कहे का असर मुझ पे ज़्यादा हुआ नहीं, क्योंकि अ, पर्पस कुछ और था ना। तो फिर मैंने अपने आप को ये समझाया कि मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, मुझे जाके अपनी बातें शेयर करनी है और अ, मुझे ये पूरा यकीन है कि अ, बहुत सारे लोग इस दौर से गुजरते हैं, बहुत सारे लोग इन चीज़ों को फेस करते हैं, तो वो मेरे साथ ईज़िली जो है कनेक्ट कर पाएँगे। तो अ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। और दूसरी बात, जब फिर मेरे उन मेंबर को ये पता लगा, उन टॉक्सिक पर्सन को ये पता लगा कि ये तो फिर भी मतलब नहीं मान रही हैं, तो फिर उन्होंने ये चीज़ बोलनी स्टार्ट की कि ये जो तुम दूसरों को देख के इम्प्रेस होके और सोचते हो, ये सब करते हो, तो ये कोई अच्छा नहीं है, मतलब ये नहीं चल पाएगा, ये लोग तो इस टाइप से करते हैं इसलिए इनका चलता है, ये लोग तो इस टाइप से करते हैं इसलिए। तो मैंने अपने आप को एक ही बात बोली कि वो लोग भी इंसान ही हैं, मैं भी इंसान ही हूँ, ठीक है। तो ऐसा तो है नहीं कि भगवान ने उनको कोई दो दो हाथ दो मुँह, मतलब दो हाथ एक्स्ट्रा दे के भेजे हैं या मुँह एक की जगह उनको दो दिया है, है ना। उनको भी उतने ही वैसा ही बिल्कुल परफेक्ट वैसा ही एक सब चीज़ के साथ भेजा है भगवान ने जैसा मुझे भेजा है, तो क्यों नहीं, जब वो कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकती हूँ, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपके आसपास कोई टॉक्सिक पर्सन है और आप उसकी मेंटेलिटी को सेंस कर लेते हो तो फिर आप इजीली उसको पहचान के ना उस चीज़ को डिफीट कर सकते हो। लेकिन इसमें आपको उसके साथ ना बहस करने की ज़रूरत होती है, ना उनके साथ डीपली जाने की ज़रूरत होती है। जस्ट अगर उन्होंने कुछ कहा है, आप उनकी एनर्जी अगर आपको सेंस हो गई है कि कहीं ना कहीं जेलेसी वाली एनर्जी है या कहीं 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 ना कहीं जो है आपको रोकने वाली एनर्जी है, तो फिर आप कुछ मत करिए, आप बस अपना निकलिए, जो आपको करना है वो करिए। और वैसे भी मैंने अपनी ज़िंदगी एक ही उसूल पे जी है कि सुनो सबकी और करो मन की। तो मैं वही करती हूँ जो मुझे मेरे मन में होता है। मुझे कोई एक बार जब मैंने सोच लिया कि मुझे कुछ करना है, हाँ मैं राय सबकी लेती हूँ, लेकिन एक्सेप्ट मैं वही करती हूँ जो मुझे करना होता है, ठीक है दोस्तों। तो आपका इतना इस हद तक मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेशन होना चाहिए कि आप इस टाइप के लोगों से अफेक्ट ना हो। लेकिन मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग कुछ करने से इसीलिए रुक जाते हैं क्योंकि उनके आसपास के लोग उनको रोक देते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह से मैं सेंस कर लेती हूँ उस तरह से सब सेंस कर पाते हूँ। इसलिए मैं आपको ये बात बता रही हूँ कि टॉक्सिक लोग जो होते हैं वो बहुत शुगर कोटेड होंगे, लेकिन उनके पीछे का पर्पस पहचानिए, ठीक है। उनका पर्पस होता है आपको रोकना, आपके सक्सेस को, आपकी ग्रोथ को हिंडर करना, ठीक है। तो आपको ये चीज़ पहचाननी होगी और ऐसे नहीं है कि उनके साथ बहस में जाना, उनके साथ इंडल्ज होना, नहीं, आपको वही करना है जो आपको करना है, ठीक है। तो ये बात है, ठीक है। अब सेकंड मैं बता देती हूँ आपको साइन कि ठीक है, आप जैसे मान लें उनका अधिक से अधिक प्रयास क्या रहेगा, आ, मतलब उनको ऐसा लगता है कि सब जो है वो उन्हीं के लिए रहें, मतलब स्पेयर, मतलब क्या कहेंगे उसको, मतलब सब उनके लिए ही अवेलेबल रहें। जैसे आपकी अपनी कोई लाइफ नहीं होनी चाहिए, ठीक है? आपकी अपनी कोई लाइफ नहीं होती जब आप किसी टॉक्सिक पर्सन के साथ होते हो ना, तो वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि आप उनके लिए अवेलेबल हैं, मतलब आपका जन्म जो धरती पे हुआ है उनके लिए हुआ है, आपकी अपनी कोई लाइफ नहीं है, आपको अपने लिए कुछ नहीं करना, ठीक है? तो इनके कुछ कंडीशनिंग होती है जिनके अकॉर्डिंग इन्होंने डिसाइड किया होता है कि एक बहन को कैसा होना चाहिए, एक पत्नी को कैसा होना चाहिए, एक माँ को कैसा होना चाहिए। बस ये इन्होंने अपने कुछ सेट रूल बना रखे हैं कंडीशनिंग के हिसाब। वो भी कंडीशनिंग भी आप इनकी जाके देखोगे ना तो इनकी सुविधा अनुसार होगी। आप देखेंगे तो वहाँ पे इनकी जो कंडीशनिंग होगी तो वहाँ पे ना इनके लिए ड्यूटीज़ नहीं होंगी, ड्यूटीज़ होंगी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, ठीक है? तो अब यहाँ पे क्या होता है कि इस टाइप के जो टॉक्सिक लोग होते हैं वो किस तरह से बिहेव करते हैं पता है? आ, मतलब इनका आपको कहाँ से पता चलेगा? इनका आपको ऐसे पता लगेगा, आप सबके लिए सब कुछ कर रहे हो, है ना, बड़ा कर रहे हो, तो ये आपको बहुत अप्रिशिएट करेंगे। ये इनकी खासियत होती है, बहुत अप्रिशिएट करेंगे आपको अच्छा काम के लिए कि हाँ तुम सबके लिए कर रही हो, करो करो करो, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है, है ना। अब आप इनको कहाँ से पहचानोगे? अब ऐसे तो अच्छे लोग भी हो सकते हैं ना फैमिली मेंबर, ज़रूरी तो नहीं कि वो टॉक्सिक ही हैं, अगर वो तारीफ़ कर रहे हैं तो आपको, आप काम कर रहे हो अच्छा सबके लिए कर रहे हो। अब आप इनको पकड़ोगे कहाँ से बताऊँ? जो स्वस्थ मानसिकता का इंसान होगा, मान लीजिए आपने एक घंटा अपने लिए रखा, आधा घंटा अपने लिए रखा कि मैं अब से एक्सरसाइज करूँगी, ठीक है, या मैं अपनी किसी हॉबी को डेवलप करूँगी, या मैं डांसिंग करूँगी, या मैं, मान लीजिए आपने ऐसा कुछ चीज़ अपने लिए सोचा ना, सोचता है ना इंसान अपने लिए। अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे ही आपने अपने लिए कुछ करने की कोशिश की, तो यहाँ पे मैं बता देती हूँ, क्योंकि जो बात मैंने पहले बोली कि जैसे आप फैमिली के लिए कुछ करते हैं तो ये लोग आपको अप्रिशिएट करते हैं, तो ये तो दोनों तरह के लोग कर सकते हैं। स्वस्थ मानसिकता के लोग भी अप्रिशिएट करते हैं और टॉक्सिक लोग जो होते हैं वो भी आपको बहुत ज़्यादा चढ़ाते हैं, ठीक है। वो चाहते हैं कि आप सारा काम कर लो, सब कुछ संभाल लो, ताकि उनको कुछ ना करना पड़े, ठीक है। तो आप इनको पहचानेंगे पता है कहाँ से, बहुत ईजीली पहचान सकते हो आप। आप अपना एक रूटीन में स्लाइड सा चेंज करके देखिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने थोड़ा सा टाइम अपने लिए एक्सरसाइज का रखा, मेडिटेशन का रखा, इनको जो टॉक्सिक होगा ना आपके आसपास, जो स्वस्थ मानसिकता का होगा वो बड़ा खुश होगा, उसे बड़ा अच्छा लगेगा कि आप अपनी सेहत के लिए कुछ कर रहे हो, आप अपने मानसिक विकास के लिए, शारीरिक विकास के लिए कुछ कर रहे हो, आप अपने आप को ग्रूम करने की कोशिश कर रहे हो, ग्रो करने की कोशिश कर रहे हो। एक स्वस्थ मानसिकता का फैमिली मेम्बर होगा ना, उसको बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन वहीं पे दूसरी जगह अगर एक टॉक्सिक पर्सन होगा ना, तो वो आ, मतलब आपको आ, आप मानेंगे नहीं, वो उनको इतना बुरा लगेगा इस चीज़ के लिए, वो लिटरली आपको सेल्फिश बोलेंगे, ठीक है। आप सबके लिए सब कुछ करो, लेकिन आपने जहाँ पे अपने लिए सोचा, ठीक है, वो आपको सेल्फिश बोलेंगे।
वो आपको सेल्फिश बोलेंगे, वो आपको सेल्फिश प्रूफ करने की कोशिश करेंगे, वो आपको गलत दिखाने की कोशिश करेंगे। प्लस जैसे मान लीजिए आपने जो कुछ जैसे मान लीजिए आपने अर्ली मॉर्निंग का टाइम अपने लिए अगर रख लिया, ठीक है, कि मैं जो है मान लीजिए आपने अपने मॉर्निंग में अपना एक घंटा का कुछ टाइम अपने लिए रख लिया, मान लीजिए आपने सबका सब कुछ किया, then you will try to spare some time with yourself ना। तो अब इनकी क्या कोशिश रहेगी कि ये उस वक्त में आप पर कुछ नया काम थोपने की, लादने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये इनकी क्लियर कट निशानी होती है, मतलब ज़बरदस्ती का आपको समझ आ जाएगा कि ज़बरदस्ती का काम आपको देने की कोशिश कर रहे हैं। अब यहाँ पे आपको क्या करना होता है, यहाँ पे आपको बड़ा स्मार्टली वर्क करना होता है। यहाँ पे आपको कुछ, मतलब मैंने आपको बोला ना कि ऐसे लोगों के साथ बहस का, उलझने का, उल्टा आप दस बातें सुन लोगे, ठीक है। मेरे साथ ये हुआ है, मैं इसी एक्सपीरियंस के आधार पे आपको बोल रही हूँ, ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ ये बातें। इनके साथ जब आप उलझने गए, इनसे बात करने गए, बात को आप सॉल्व करने जाओगे, दस बातें आप सुन के आ जाओगे, ठीक है। तो इनके साथ ऐसा कुछ नहीं करना, इनके साथ बड़ा स्मार्टली हैंडल करना होता है, ठीक है। तो कुछ भी नहीं, बहुत अभी कर देती हूँ, ठीक है, करके अप मैं ये चीज़ कर लूँ फिर करती हूँ। उसके बाद अगर ये आपको सेल्फिश बोलें, अगर ये आपको जो है सेल्फिश प्रूव करने की कोशिश करें या कहीं आपकी इधर उधर शिकायत लगाने की कोशिश करें, ठीक है, आप you won't believe, जब मैं अपने लिए योगा करती थी, मैं अपना मेडिटेशन करती थी या मैं अपना जो है एक्सरसाइज वगैरह का रूटीन करती थी, ठीक है, तो मुझे ना जगह जगह फ़ोन करके सब रिश्तेदारों में, मतलब मेरे फैमिली मेम्बर्स वगैरह को ये बताया जाता था कि मैं बहुत सेल्फिश हूँ, ठीक है, इसको अपनी पड़ी है, ऐसे बोला जाता था, इसको तो अपनी पड़ी है, इसको तो स्मार्ट दिखना है, इसको तो मतलब जैसे मान लीजिए मैं योगा करती थी, एक्सरसाइज करती थी, मुझे शौक़ था इस चीज़ का और मेंटेन रहने का मुझे हमेशा से शौक़ था। तो ये का इस बात को पता है कैसे पेश किया जाता था, इस बात का ऐसे पेश किया जाता था, ओह इसको तो सदा जवान रहने का शौक़ है, इसको तो क्या है कि इसको तो ना भाई अभी भी ना अपने आप को दिखाने का शौक़ है, अच्छा कुछ पहन लो तो इसको पता नहीं किसको दिखाना है, मतलब इस टाइप की बातें ये लोग मतलब बोली जाती थी अदर लोगों को, लिटरली मेरे सामने ही, ठीक है। अगर मैंने मेडिटेट करना है तो बोलना है कि ये पता नहीं क्या करती है, ठीक है, ये पता नहीं क्यों करती है और इसमें क्या ज़रूरत है इसको इतनी देर ये टाइम करने का। तो जब मैं चार पाँच बजे उठ के अगर कुछ भी कर रही हूँ तो आपका तो उस वक्त कोई भी काम नहीं है ना, तो आपको क्यों तकलीफ़ हो रही है, ठीक है। लेकिन इन लोगों को आदत होती है दूसरे की लाइफ में घुस के उसमें टांग अड़ाने की, तो डोंट माइंड, ठीक है। इनके साथ स्मार्टली करना चाहिए प्ले, इनको बहुत इजीली इस कान से सुनना है, दूसरे कान से निकालना है, क्योंकि ये बोलेंगे बोलेंगे, आप इनको रोक नहीं सकते।
आप इनको रोक नहीं सकते। जब आपको, आप सबको पता है कि जो ब्रह्म मुहूर्त का ध्यान होता है, तो मेरी सारी, सारे के सारे रिलेटिव्स को फ़ोन करके ये बोला जाता था कि आ, मैं जो है जादू टोना या काला जादू ऐसा कुछ करती हूँ सुबह उठ के। And I was simply meditating, ठीक है, मैं मेडिटेट किया करती थी, जो भी हम लोग ब्रह्म मुहूर्त का ध्यान करते थे। लेकिन मेरा पीछा आपको पता है किस तरह से छूटा? मैंने कभी उस बात पर ध्यान ही नहीं दिया, उस चीज़ को मैंने एनर्जी ही नहीं दी। बोला अगर वो बोलते थे कि काला जादू करती हैं या ये मैं जादू टोना करती हैं, तो मैं सिंपली इस कान से सुनती थी और इस कान से निकाल देती थी। क्यों? क्योंकि देखिए मेरे एनर्जी फील्ड में घुस के तो कोई मुझे नुकसान पहुंचा नहीं सकता ना। आ, मेरी अपनी एनर्जी को हिलाना मेरे हाथ में है ना। मेडिटेशन करते करते आपको ये समझ आने लग जाती है। आप जब मेडिटेट करते हो, आप जब अच्छी प्रैक्टिसेस करते हो, तो आपको ये चीज़ें समझ आने लग जाती है कि मेरे अंदर कोई नहीं घुस सकता, बाहर बोल रहे हैं, जो कुछ भी बोल रहे हैं बाहर बोल रहे हैं। अच्छा, उससे क्या हुआ, एक बार, दो बार, दस बार, बाद में वो पर्सन ने सोचा कि इसको तो कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता, इसके सामने भी मैं बोलता रहूँ तो भी इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो बोला काला जादू करते हो, तो मैं बोला कि आ, काला जादू करते हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं, अगर इस तरह से दुनिया मरती एक दूसरे पे जादू करने से तो हर कोई हर किसी को मार देता ना। तो वहीं से पता चल जाता है किसी को कुछ नुकसान तो पहुँच ही नहीं रहा है घर में। सो व्हाट्स your problem, ठीक है, आप अपना काम करिए, मुझे अपना काम करने दीजिए। कुछ नहीं किया मैंने, एक कान से सुना दूसरे से निकाल दिया। और इन लोगों का सबसे बड़ा इलाज यही होता है, जब आप इनकी बातों पे ध्यान नहीं दोगे then they will go silent, मतलब वो कुछ और फिर चूज़ करेंगे, फिर वो उनको समझ आ जाता है कि ये वाला टैक्टिक काम नहीं कर रहा। देखिए ये टॉपिक, ये वाला लाइन, ये वाला मतलब पॉइंट कितना लंबा हो गया, ठीक है। अब सेक, अब नेक्स्ट चीज़ है कि ये नेक्स्ट पॉइंट है, आप एक टॉक्सिक पर्सन को कैसे पहचान सकते हो। मतलब आपको, आप अगर इनके साथ हो, आपकी फैमिली में कोई टॉक्सिक पर्सन है, कोई भी हो सकता है ये टॉक्सिक पर्सन, ठीक है, तो आपको अ, इनके दिमाग, इनकी सलाह के अकॉर्डिंग चलना चाहिए, ठीक है। जहाँ पे आपने अपना दिमाग यूज़ किया, ठीक है, तो वहीं पे वही वाली बात होगी ना, मैंने बोला देखिए घर में हम फैमिली मेम्बर हैं, एक दूसरे से सलाह भी लेना पड़ता है और एक दूसरे को सलाह देना भी पड़ता है, ठीक है। तो आप कैसे पहचान सकते हो कि कोई भी जो इंसान आपके साथ रह रहा है, आप मान लीजिए सलाह तो सभी देंगे ना, जब हम घर में कोई बात चलाएंगे तो वापस तो अपना अपना सजेशन तो सभी देंगे, लेकिन मैं बताती हूँ आपको कि एक टॉक्सिक पर्सन या एक स्वस्थ मानसिकता वाले पर्सन को आप कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो जब जैसे मान लीजिए आप, अम, आपको सामने वाले ने सजेशन दिया, ठीक है, तो एक स्वस्थ मानसिकता का पर्सन होगा ना, वो अपना सजेशन देगा, उसको लेना नहीं लेना आपके ऊपर छोड़ देगा वो टोटली, ठीक है। वो आपको वो नहीं चाहेगा, वो मतलब समटाइम्स तो बहुत इतने अच्छे लोग भी होते हैं जो मुड़ के देखते भी नहीं हैं कि आपने बाद में क्या किया उस सजेशन का। उनसे आपने अगर कुछ पूछा है वो अपना सजेशन देंगे और वो अपना अपने काम में लग जाते हैं। अब ये जो टॉक्सिक पर्सन होगा ना, इसको क्या होगा कि मतलब आप इसके दिमाग, इसके आइडिया, इस, इनके सजेशन के अकॉर्डिंग चलो। इन्होंने जो कह दिया वो पत्थर की लकीर है, ठीक है? तो अब जब आप मान लीजिए कि आपने कोई चीज़ है जैसे इन्होंने कुछ बोला और आपको वो नहीं जमा तो ये उस चीज़ को मतलब इनके लिए बहुत मुश्किल होता है एक्सेप्ट करना कि इनकी बात कैसे नहीं किसी को जम सकती। इनकी बात तो बिल्कुल सही होती है, ठीक है? तो एक टॉक्सिक पर्सन को यहाँ से पहचानिए कि जब आप इनके दिमाग के अकॉर्डिंग नहीं चलोगे ना, इनकी सोच के अकॉर्डिंग नहीं चलोगे तो इनको बहुत बुरा लगेगा। ये कभी नहीं चाहेंगे कि आपके पास अपना दिमाग हो, अपनी सोच हो, जबकि आपका एक स्वस्थ फैमिली मेंबर, एक स्वस्थ मानसिकता वाला जो फैमिली मेंबर होगा वो हमेशा ये चाहेगा कि नहीं, तुम खुद आगे बढ़ो, अपना डिसीज़न खुद लो, खुद देखो चीज़ें, खुद करना सीखो, ठीक है। एक स्वस्थ मानसिकता वाला इंसान ऐसा होगा। और ये लोग ऐसे होंगे कि ये चाहेंगे कि आ, मतलब आप इनके दिमाग के अकॉर्डिंग चलो, आपका अपना कोई दिमाग कैसे हो सकता है, आपके अपने अंदर दिमाग नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये कुछ पहचान थी जो कि आप पहचान सकते हो इजीली कि टॉक्सिक पर्सन है आपके साथ, ठीक है। यहाँ से इनको पहचानिए। अब यहाँ पे भी जो लास्ट वाला पॉइंट भी मैंने आपको बोला है कि आप इनके दिमाग से अगर नहीं चलेंगे तो इनको जो है बुरा लगता है। अब यहाँ पे क्या होता है, जैसे समटाइम्स आपने कुछ बहुत अच्छा, अच्छा मैं बताती हूँ ये कैसे करते हैं, इनके टैक्टिक्स क्या होते हैं। मान लीजिए आपने कुछ, आप हमेशा जो है मतलब रहते हैं जैसे, तो आपने कुछ थोड़ा अलग ड्रेसअप करने का सोचा, ठीक है, आपने कुछ अलग ड्रेसअप करने का सोचा, मान लीजिए आपने कुछ वेस्टर्न ही पहनने का सोचा, जीन्स पहनने का सोचा। अब आपने ना आपने पहना, ठीक है, आपको अच्छा भी लगा, आपको दस से मतलब दसियों लोग जो होंगे आपके आसपास वो बोलेंगे कि आप बहुत अच्छी लग रही हो, आप बहुत, हाँ you should try, you should wear it, ठीक है। लेकिन टॉक्सिक पर्सन होगा ना, वो आपको कभी ये नहीं बोलेगा कि तुम बुरी लग रही हो, वो बोलेगा नहीं तुम बहुत अच्छी लग रही हो, लेकिन आ, क्या है ना, थोड़ा बाहर इस टाइप से है ना, हम नहीं जा सकते हैं, ठीक है। या फिर वो आपको बोलेगा कि ठीक है कोई बात नहीं, घर पे पहनो इस टाइप की चीज़ें, या फिर वो आपको बोलेंगे कि आ, हाँ ठीक तो है, ये थोड़ा ऊपर वाला ठीक नहीं लग रहा है, तुम्हारा टॉप इसके साथ चल नहीं रहा है। कभी पूरा नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं देंगे ये, ये पॉजिटिव स्टेटमेंट को किंतु परंतु के साथ देते हैं। मतलब ये जैसे बोल देंगे हाँ तुम पे जम तो बहुत रहा है, थोड़ा ऊपर वाला ना कुछ और लेके आना, ये थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, इसके साथ चल नहीं रहा है इस जीन्स के साथ, तो ये इस टाइप से बोलेंगे, इनका ये लक्षण होता है, ठीक है। तो कभी भी ये मत सोचिए कि कोई टॉक्सिक पर्सन है तो वो आप पे अटैक कर देगा सीधा, नहीं। टॉक्सिक पर्सन जो होते हैं वो बहुत सफाई से खेलते हैं और आपको पता भी नहीं चलता वो आपको कहाँ कहाँ रोक देते हैं, ठीक है। मेरी ज़िंदगी में मैंने दस से बारह मतलब दस साल तो कम से कम मान ही लीजिए मैंने इतनी को डिपेंडेंसी में निकाले हैं, जहाँ पे मुझे मतलब को डिपेंडेंसी क्या देते हैं, ये को डिपेंडेंट बना देते हैं आपको अपने ऊपर। आपको लगता है इनसे पूछ लूँ, इनसे सलाह ले लूँ, इनसे बात कर लूँ, इन्होंने ये कह दिया तो हाँ नहीं अच्छा लग रहा होगा तभी कहा है, मुझे मानना चाहिए, मुझे समझना चाहिए। तो मैंने अपना बहुत ज़िंदगी का टाइम वेस्ट किया है एक टॉक्सिक पर्सन के साथ, ठीक है। आप मत करिए ये गलती, आप आगे बढ़िए अपने जीवन में। आप अपने आप को आईने में देखिए, अगर आप सुंदर लग रहे हैं ना, डजेंट मैटर कौन क्या बोलता है, ठीक है। और जब और मैं कब आगे निकली उन स्टेजेस से पता है, जब मैंने अपने दिमाग का यूज़ करना स्टार्ट किया, अपना डिसीज़न लेना स्टार्ट किया, खुद को अप्रिशिएट करना स्टार्ट किया, खुद को अपनी ही नज़र से देखना स्टार्ट किया, ना कि उस पर्सन की नज़र से, ठीक है, तब ज़िंदगी में सब कुछ सॉल्व होता चला जाता है। ठीक है दोस्तों, thank you so much. और आपको पता लगेगा जब आप अपना दिमाग यूज़ करोगे, अपने सोच के साथ चलोगे, अपने आप को अप्रिशिएट करके अपने अपनी नज़र से अपने आप को देखना स्टार्ट करोगे, आपको पता चल जाएगा कि आपकी लाइफ में कितना डिफरेंस आ गया पहले से। ठीक है दोस्तों, तो ये ऐसे ही आज मैंने एक मोटिवेशन आपके लिए वीडियो बनाया था। ठीक है दोस्तों, thank you so much, thank you, bye.